समस्कार, वोई लवा हम आपनों स्वाग अच्छे आपनी साथ आजे महाराष्ट ना राजकार अंदर जी चारिरे उशे धमाशान चारिरे उशे राजकिया प्रवाही परिस्तिमा 15-70 दिवस्ती यह प्रकार है कोई सथान अज सुझी सरुत है ना ती यहां सरकार कोई बनी सकी ना थी हमारे साथ राजी सातोव सहब ए आई सीसी के सेकरेटरी है वो साथ खड़े हैं उनसे बात करेंगे यहां पर अभी जो भाराष्ट का जो माहौल है वो सीवसेना को भी दो दिन का मौलत दिया लेकिन समय से पहले ही राष्टरपती सासन की जो बात हुई उस पर यह क्या है आप क्या टिपनी करेंगे तो आपने अगर देखा होगा कि जिस प्रकार मानिय राज़ापाल द्वारा भारतिय जन्ता पार्टी को तो परियाप्त समय दिया गया सरकार आने के बाद से शिवसेना कह रहे थी कि हमें मुख्य मंत्री पद नहीं मिलेगा तो हम सरकार में नहीं जाएंगे राज़ापाल महोदे ने शिवसेना से बात करनी चाहिए थी भारतिय जन्ता पार्टी से बात करनी चाहिए थी और अगर भारतिय जन्ता पार्टी को 10-15 दिन का समय उन्होंने दिया तो शिवसेना को भी समय दिना चाहिए था शिवसेना को सिर्फ 24 गंटे, राष्टवादी को तो 24 गंटे भी इनोंने दिये नहीं, आप ऐसे इस प्रकार से मानने राज्यपाल से ये उचित नहीं था, मुझे लगता है बारती जंता पार्टी के केंद्र के सरकार का दबा उनके उपर रहा है और इसलिए शायद ये निर में बगर भारतिय जंता पार्टी के सरकार के पक्ष में काम कर रहा है अब क्या माहौल होगा अब जब के राष्टपति शासन लगा दिया गया है तो क्या कुछी सरकार बनने का कोई चांसिस है, कॉंग्रेस, NCP, सिवसेदा साथ हो की क्या होगा बहले किंदर सरकार द्वार राष्टपति शासन की बात की गई होगी, लेकिन ये स्पष्ट है कि हम बगर भारतिय जंता पार्टी गोवर्मेंट देने के दिशा में काम कर रहे है, राष्टवादी और शिवसेना के साथ कॉमन मिनिमम प्रोग्राम का हमारा प्लान चल रहा है, अगर कॉमन मिनिमम प्र राष्टवादी पार्टी और राष्टवादी कॉम्ग्रेस पार्टी है, ताने बेगा मड़ी और सरकार बनावानी पन प्रक्रिया नो वातरण चारी रहे हुशत्ति अंगे अमने वात करी, थैंक्यू.